नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 Reader PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे जो हमारे Hssc के चेयरमैन हैं भारत भूषण भारती जी, उन्होंने PgtSanskrit की भर्ती को लेकर क्या कहा है और आगामी जो आपकी परीक्षाएं होनी है Hssc की, उसमें मैं बात करूँ ग्राम सचिव की, जो आपका पेपर कैंसिल हुआ था और जो एग्जाम्स आपके पोस्टपोन्ड हुए थे उसमें फीमेल सुपरवाइजर की बात करूँ, स्टाफ नर्स की बात करूँ, एमपीएसडब्ल्यू फीमेल की बात करूँ, लैब अटेंडेंट की बात करूँ, इसके अलावा आपके और भी एग्जाम होने हैं, आईटी इंस्ट्रक्टर है, एएलएम है, इसके अलावा आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी सब इंस्पेक्टर के एग्जाम होने हैं, इसके अलावा Haryana पुलिस के एग्जाम होने, पटवारी, कैनल पटवारी, इन परीक्षाओं की तिथि को लेकर भी HSSC चेयरमैन भारत भूषण भारती जी ने कुछ न कुछ कहा है। तो इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा देख सकते हैं और जो भाई पहली बार चैनल पर आए हैं, रेगुलर लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं, फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे PgtSanskrit की भर्ती को लेकर। वापस नहीं लिया PgtSanskrit का विज्ञापन, 534 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन 16 फरवरी से भरे जाएंगे। 2015 के पदों का विज्ञापन वापस लिया था। हाईकोर्ट में सरकार ने इसी विज्ञापन की दी थी जानकारी। Haryana सरकार ने PgtSanskrit के लिए जारी विज्ञापन वापस नहीं लिया है। कुछ अखबारों ने, कुछ अखबारों में शुक्रवार को गलत खबर प्रकाशित कर दी थी कि नया विज्ञापन भी वापस ले लिया। Haryana कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भारत भूषण भारती ने शुक्रवार देर शाम को बताया कि आयोग ने PgtSanskrit के 534 पद गत बुधवार को विज्ञापित किए थे। उन्होंने कहा कि आयोग ने 2015 में जारी विज्ञापन वापस लिया, ना कि प्रदेश नए विज्ञापन को वापस लिया, क्योंकि प्रदेश सरकार ने 2015 में जारी विज्ञापन में PgtSanskrit के 626 पद वापस ले लिए थे और उसी दिन नए 534 पदों पर भर्ती करने का आग्रह पत्र भेजा था। उन्होंने कहा कि हाईकोर्ट में 2015 के विज्ञापन के पदों से संबंधित मामला लंबित था और उसमें प्रदेश सरकार ने जानकारी दी थी कि 2015 में जारी विज्ञापन वापस ले लिया है और वे दो छह सौ छब्बीस पद वापस ले लिए हैं। हाईकोर्ट ने अब अगली सुनवाई आगामी 2 मार्च को दी है। 2 मार्च को होगी। भारती ने कहा कि अब नए 534 पदों पर भर्ती प्रक्रिया 16 फरवरी से शुरू होगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 3 मार्च तक भरे जाएंगे। उन्होंने कहा कि इसके लिए 14 मार्च को ओएमआर या ऑनलाइन लिखित परीक्षा हो सकती है। उन्होंने बताया कि 90 अंकों की लिखित परीक्षा होगी। दूसरा एक्साइज इंस्पेक्टर का फाइनल रिजल्ट आ गया, जिसको लेकर मैंने वीडियो बना दी थी। अब जहां तक बात है अन्य पदों की परीक्षा को लेकर, ग्राम सचिव समेत अन्य पदों की लिखित परीक्षा के इंतजाम करने को कहा। आयोग के अध्यक्ष भारत भूषण भारती ने बताया कि पिछले दिनों ग्राम सचिव पद की लिखित परीक्षा रद्द कर दी थी। कुछ अन्य पदों के लिए भी लिखित परीक्षा आयोजित होनी है। उन्होंने कहा कि इसके लिए जिला उपायुक्तों को पत्र लिखकर कहा गया है कि वे अपने अपने जिलों में लिखित परीक्षा के इंतजाम करें। जैसे ही इंतजाम हो जाएंगे लिखित परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। फिलहाल किसी भी परीक्षा की तारीख तय नहीं, ये चीज़ क्लियर है। अभी तक किसी भी एग्जाम की डेट तय नहीं है। हाँ, एक्सपेक्टेड हम कह सकते हैं कि ग्राम सचिव की आपकी परीक्षा मार्च के महीने में हो सकती है और मार्च के महीने में ही आपके जो PgtSanskrit की ये वैकेंसीज आई हैं इनका पेपर होगा। ये तो चेयरमैन साहब ने खुद बोल दिया और एडवर्टाइजमेंट में भी लिखा हुआ कि 14 मार्च को आपकी ये परीक्षाएं हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, एक अपडेट थी जो आपको देनी थी आज के इस वीडियो में। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।